नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel Nikki blog में। तहे दिल से हम आपका आभार व्यक्त करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पौष एकादशी अर्थात पुत्रदा एकादशी के बारे में बातें करेंगे। तो दोस्तों, पौष की जो एकादशी अर्थात Putrada Ekadashi January के महीने में कब है, व्रत का महत्व क्या है, इस व्रत की पूजा विधि क्या है, व्रत के नियम क्या है, व्रत का shubh muhurat क्या है एवं पारण का क्या समय है, सभी तमाम बिंदुओं पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। दोस्तों, पौष की जो पुत्रदा एकादशी है 24 जनवरी को इस बार मनाई जाएगी। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन किया जाता है। मित्रों, निसंतान दंपतियों के लिए पौष पुत्रदा एकादशी व्रत बहुत ही शुभ फल प्रदान करने वाला होता है। ऐसी मान्यता है कि इस व्रत को करने से योग्य संतान की प्राप्ति होती है, इसलिए इस व्रत का नाम पुत्रदा एकादशी है। इस एकादशी का व्रत सच्ची निष्ठा और नियमों के साथ करने से संतान प्राप्ति और संतान की उन्नति होती है। भगवान विष्णु आपकी संतान की रक्षा करते हैं, क्योंकि विष्णु पालनहार है, अर्थात वो अपने संतान को पालते हैं। पुत्रदा एकादशी व्रत कथा का भी बहुत ही महत्व है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि इस व्रत की कथा पढ़ने और श्रवण मात्र से ही व्यक्ति को संतान सुख की प्राप्ति होती है एवं इस सभी भव बंधनों से पार हो जाते हैं। जिन्हें किसी भी प्रकार की दुख संपदा घेरे रहती है, उन्हें एकादशी का यह व्रत बहुत ही फलदायी होता है। पूरे वर्ष में दोस्तों कुल मिलाकर 24 एकादशी के व्रत पड़ते हैं, एक श्रावण मास में और एक पौष मास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पौष मास की एकादशी के बारे में बातें करेंगे। दोस्तों दोस्तों इस व्रत में श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना की जाती है। इस व्रत को सच्चे मन से यह व्रत करने से भगवान संतान सुख की प्राप्ति होती है। जिन लोगों को किसी भी प्रकार की संतान संबंधी समस्या हो, उन लोगों का ये व्रत रामबाण के समान है। पुत्रदा एकादशी व्रत करने से वाजपेयी यज्ञ के बराबर पुण्य फल की प्राप्ति होती है। जिन लोगों की संतान नहीं है, उन लोगों के लिए बल बहुत ही शुभदायी होता है। भगवान विष्णु की कृपा से उन्हें संतान सुख की प्राप्ति होती है।
अगर संतान की किसी भी प्रकार का कष्ट हो तो यह व्रत रखने से वो कष्ट जो है दूर होते हैं और संतान दीर्घायु होता है। जो लोग पूरी श्रद्धा के साथ Putrada Ekadashi का व्रत करते हैं उनकी सभी मनोवांछित कामनाएं परिपूर्ण होती है। मित्रों, जहां तक इसके shubh muhurat की बात करें तो Putrada Ekadashi 24 January को है दोस्तों। Putrada Ekadashi 24 January को आरंभ होगी और व्रत का पारण जहां तक है वो 25 जनवरी को सुबह में होगा दोस्तों। तो Putrada Ekadashi की shubh muhurat में आप भगवान विष्णु की आराधना सच्चे मन, धन और तन से करें दोस्तों। जहां तक ekadashi vrat है वो निर्जला भी किया जाता है, लेकिन आप अपनी क्षमता के अनुसार उन्हें जल के साथ भी किया जा सकता है। संध्या के समय फलाहार भी कर सकते हैं। अगर आपको एकादशी का व्रत रखना है तो दशमी तिथि में ही सात्विक आहार ग्रहण करना चाहिए। एकादशी के दिन दोस्तों सुबह स्नान आदि कर्मों से निवृत्त होकर भगवान विष्णु का मन ही मन जाप करना चाहिए और व्रत का संकल्प लेना चाहिए। विष्णु की पूजा कर पूर्ण रात्रि जागकर भजन कीर्तन और प्रभु का ध्यान करने का भी विधान है। दोस्तों, इस दिन ब्राह्मणों को भोजन कराना, भूखे को व्यक्ति को खाना खिलाना बहुत ही धन संपत्ति से परिपूर्ण माना जाता है। इसके बाद व्रत का पारण करना चाहिए। दोस्तों, व्रत के परिपूर्ण होने के बाद दक्षिणा का भी प्रावधान है। व्रत में ब्रह्मचर्य के नियमों का पालन करना बहुत ही जरूरी है दोस्तों। तो इसके लिए हमें पूजा विधि कैसे करें? दोस्तों, सुबह स्नान से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण कर पूजा घर में विष्णु भगवान को प्रणाम कर एक दीपक प्रज्वलित करें और व्रत का संकल्प करें। धूप दीप दिखाएं और विधिवत विष्णु की पूजा करें। नैवेद्य से भोग लगाएं और आरती उतारे। विष्णु जी को तुलसी अति प्रिय है, इसलिए उनकी पूजा में तुलसी का प्रयोग अवश्य करें और मन ही मन जो आपकी कामना है संतान सुख, संतान की प्राप्ति का, वो मन ही मन उनके सामने कह दे। भगवान विष्णु बहुत ही दयालु हैं अपने भक्तों पर, वे अवश्य ही आपकी कृपा के दान को देंगे दोस्तों। उम्मीद है दोस्तों आज की ये वीडियो अगर आपको पसंद आई होगी तो सच्चे मन से हमारे चैनल को एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर हमें मोटिवेट करते रहे। धन्यवाद।